How to use CapCut without VPN 2025 we CapCut no internet connections problems को कैसे ठीक करें, आज की इस वीडियो में हम आपको डिटेल्स में जानकारी देने वाला हूं। How to fix CapCut not working problem. जब भी फ्रेंड आप लोग capcut के अंदर टेम्पलेट या फिर इफेक्ट, बॉडी इफेक्ट वगैरह यूज़ करने के लिए आते हो, आपको नो इंटरनेट कनेक्शंस की प्रॉब्लम है आपको देखने को मिल जाती है। इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं मैं आपको स्टेप बाय स्टेप तरीका बताने वाला हूं, जिसको आपको फॉलो करना है। और आप लोग इफेक्ट हो गया, टेम्पलेट हो गया, वर्क नहीं कर रहे हैं, फुल्ली तरीके से वर्क करना स्टार्ट कर देंगे। ओके सो गाइस, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। इस यहाँ से क्या करना है, ऑफिशियली capcut वीडियो एडिटर आपको देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको ध्यान से मेरी बात को समझना है और ट्रिक को फॉलो करना है। जो capcut वीडियो एडिटर है, आप सभी दोस्तों को गाइस यहाँ पे वीडियो को इफेक्ट को यूज़ करने के टाइम पे आपको नो इंटरनेट कनेक्शंस की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आपको सबसे पहले ऑफिशियली अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग ओपन करना है। कुछ इस प्रकार से फ्रेंड आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको नीचे की साइड में आना है। अब आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अबाउट डिवाइस का, या फिर देख लेना है आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन ढूंढ लेना है। आपको देखना है जो आपका मोबाइल फ़ोन है कहीं ना कहीं अपडेट तो नहीं मांग रहा है। यदि फ्रेंड अपडेट मांग रहा होगा तो उसको आपको अपडेट करना है। मोबाइल फ़ोन को अपडेट करने के बाद में आपका काम है यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन अपडेट करने के बाद में बैक आना है। कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। फिर आपको गाइस यहाँ से officially Google Play Store open करना है। आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशंस को गाइस यहाँ से इंस्टॉल करने की ज़रूरत पड़ेगी। आपको सर्च बार में जाना है, आपको सर्च करना है power VPN. Power VPN application आएगा, इसको आपको इंस्टॉल और डाउनलोड करना है। अब काफ़ी बंदे लोग सोच रहे हैं मैं तो ऑलरेडी बार बार ट्राई कर चुका हूँ, vpn भी लगा चुका हूँ, लेकिन आपको जो सही तरीका है वो आपको नहीं पता का आखिर कैसे vpn को यूज़ करना है। तो आपको गाइस यहाँ पे इसके अलावा अदरवाइज कोई दूसरा vpn यूज नहीं करना है, क्योंकि गाइस यहाँ पे ये vpn काफ़ी कमाल का है। ठीक है, तो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद में कट मारना है। ऑफिशियली गाइस यहाँ से capcut के ऊपर प्रेस करना है। capcut के ऐप इंफॉर्मेशन के अंदर आपको चले आना है। कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पे एक बार फोर्स स्टॉप करना है, तन स्टोरेज पे जाना है। फ्रेंड आपको गाइस यहाँ पे capcut का क्लियर ऑल डेटा कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप लोग क्लियर ऑल डेटा करते हो आपका काम यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। अब उसके बाद में थोड़ा बैक आना है।
बैक आने के बाद में यहाँ से कट मारना है। वो ऑफिशियली जो आपने एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया है, जो आपका पावर vpn, तो आपको सिंपली उसे ओपन करना है। कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, अलाउ ऐप्स पे चले आना है। तो इस ऑप्शंस को आपका ऑफ होगा तो इसको आपको अनेबल करना है और capcut के ऊपर टिक मार्क लगा देना है। capcut ढूंढने के बाद में नीचे के ऊपर ढूंढ लेना है, capcut आपको यहीं पे मिल जाएगा। तो उसके ऊपर इस प्रकार से टिक मार्क लगाना है। उसके बाद में थोड़ा बैक आना है। अब यहाँ से इस vpn को आपको चालू करना है। आप देख सकते हो मेरा vpn चालू हो चुका है, इसको यहाँ से कट मारना है। ऑफिशियली vpn चालू है तो आपको capcut एप्लीकेशन को ओपन करना है। ये आप लोग देख सकते हो, मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। इधर आना है, जो भी वीडियो है गाइस यहाँ से उसको सिलेक्ट करना है। वीडियो सिलेक्ट करने के बाद में इस प्रकार से इंटरफेस आएगा फ्रेंड, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, ध्यान से समझना है। ये आपका वीडियो सिलेक्ट हुआ तो जैसे मैं इफेक्ट पे आया और वीडियो इफेक्ट पे आया, आप देख सकते हो फ्रेंड जो इफेक्ट है फुल्ली तरीके से यहाँ पे अच्छे से वर्क कर रहे हैं। मतलब पहले वर्क नहीं कर रहे थे लेकिन यहाँ पे ये वर्क करने लगे। अब मेरे को कोई भी दिक्कत भी नहीं आ रहा है और मैं इफेक्ट को अच्छे से यूज़ कर पा रहा हूँ। देख सकते हो इफेक्ट है मैं यूज़ कर पा रहा हूँ और ये बॉडी इफेक्ट हो गया, ये सभी इफेक्ट फुल्ली तरीके से वर्क कर रहे हैं। ओके, सो मेरी बात को आप लोग अच्छे से समझ गए हो और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक भी करना है। और यहाँ पे मैं एक बार बाकी इफेक्ट को यूज़ करके दिखा देता हूँ, बॉडी इफेक्ट को। ये बॉडी इफेक्ट भी फुल्ली तरीके से वर्क कर रहे हैं। ये जो मैं आपको तरीका बताया हूँ काफ़ी कमाल का है, सिर्फ आपको यूज करना है अच्छे से ताकि आपको समझ में आए और मतलब इनको बंद करना है। ओके, सो मेरी बात को समझ गए हो। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं न्यू वीडियो में। Thank you so much.